नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है टाटा पावर। देखिए टाटा पावर टाटा ग्रुप के आ, एक सबसे ज़्यादा भरोसामंद कंपनी भी है और टाटा पावर जिस तरीके से नया से नया प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है तो लगातार उसी कारण के वजह से ग्रोथ होता हुआ देखने को मिले है। आज टाटा पावर 400 के आसपास चल रहा है, मतलब लाइफ टाइम हाई के आसपास चल रहा है। और एक इसके पीछे एक ही रीज़न है कि कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया कि सत्तर हज़ार करोड़ का टोटल सोलर प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम करने वाले है। तो सोचिए सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी अगर प्रोजेक्ट के ऊपर काम कंप्लीट किए तो सोचिए कंपनी कहाँ से कहाँ तक जा सकते हैं। क्योंकि जिस कंपनी का मार्केट कैप सिर्फ एक लाख छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास है और उस कंपनी ने डायरेक्टली अनाउंसमेंट कर दिया कि सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास प्रोजेक्ट करने वाले हैं, तो कितना लंबा जर्नी कंपनी के ऊपर देखने को मिल सकता है। और रही बात इस कंपनी के ऊपर जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो आप देखेंगे तो कभी भी आपको कमियां देखने को नहीं मिलेगा। जैसे 9,800 करोड़ से बढ़ के हो चुके थे 14,000 करोड़, उससे बढ़ के हो चुके थे 15,000 करोड़। तो एक्सपेंस के बारे में बात करें तो 8,400 से कंपनी 12,200, उसके बाद 12,900। तो एक्सपेंस को कंपनी मेंटेन किया, उसके बाद नेट प्रॉफिट 500 करोड़, 930 करोड़, उसके बाद 1000 करोड़ के आसपास। तो नेट प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी के ऊपर इस तरीके से देखने को मिले। तो लगातार नेट प्रॉफिट ग्रोथ होता देखने को मिले। उसके साथ साथ कंपनीज के ऊपर जो इन्वेस्टर है उसके बारे में चर्चा करूँ तो प्रमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिल चुके हैं। तो इंस्टीट्यूशन जब किसी कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो वहाँ पे पॉजिटिव थिंकिंग रखकर ही कर चुके हैं। जैसे आप एक पॉइंट्स को यहाँ पे नोटिस करेंगे तो म्यूचुअल फंड ने क्या किया, अगस्त मंथ में बाय किया, सितंबर में बाय किया, दोनों मंथ्स में अच्छा खासा बाइंग किए। अक्टूबर मंथ में जो सेल ऑफ किया वो छोटे मोटे क्वांटिटी के साथ, बाकी नवंबर और दिसंबर में अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग होता हुआ देखने को मिले। इसका मतलब इंस्टीट्यूशन जो है वो मतलब म्यूचुअल फंड जो कंपनीज है वो सारे कंपनीज इस आ, टाटा पावर के ऊपर अच्छा खासा बाइंग को वो कंटिन्यू कर रहे हैं। और ये अच्छा खासा बाइंग को कंटिन्यू करने के कारण कंपनी के ऊपर एक मैसिव जर्नी देखने को मिल सकता है, क्योंकि पहले से ही जर्नी हो चुके हैं। जर्नी कितना हो चुके हैं वो आप देख सकते हैं। पहले एक रेंज बना था, यहाँ पे कप विद हंड्रेड पैटर्न्स बना, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और टारगेट अचीव किया। उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया कि जब यहाँ पे ब्रेकआउट करेगा, इस रेंज को ब्रेकआउट करेगा तो मैं फिर से एंट्री लेने वाला हूँ। तो फिर से यहाँ पे ब्रेकआउट किया और यहाँ पे देखिए एक हैमर जैसे कैंडल पैटर्न्स के साथ ब्रेकआउट किया।
तो इस लेवल में मेरा एंट्री है और जो मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ इस लेवल के ऊपर जो मेरा एंट्री है टारगेट में लेकर चल रहा हूँ थर्टी परसेंट के आसपास। तो थर्टी परसेंट कम मिलेगा वो तो मुझे पता नहीं, मगर मैं थर्टी परसेंट के आसपास टारगेट लेकर चलूँगा। तो यहाँ तक टारगेट मिलने का चांसेस है मेरा, मतलब टारगेट में लेकर चलूँगा, क्योंकि कंपनी के जिस तरीके से अनाउंसमेंट, जिस तरीके से रिजल्ट, जिस तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिला है, वो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा इसी तरीके से धीरे धीरे करके वो टारगेट को अचीव करेंगे। तो बाकी आप किस तरीके से इस कंपनी को सोचते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है अदानी विलमार। देखिए अदानी विलमार एक ऐसे कंपनी है जिसके ऊपर हर किसी का न, मतलब फोकस तो है। इस कंपनी के ऊपर लगातार एक प्रेशराइज देखने को मिला था। अभी पिछले दिनों में एक अच्छा खासा मोमेंटम जर्नी देखने को मिले। जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक रेंज क्रिएट हुआ, बाइंग के लिए एक रेंज क्रिएट हुआ, वो रेंज कुछ इस तरीके से बने, कंटिन्यूसली एक बाइंग रेंज बना और वो भी 200 डेज ईएमए के नीचे बना, 200 डेज के ईएमए के नीचे बना। और उस 200 डेज ईएमए के नीचे के हिसाब से बात करूँ तो यहाँ पे आप, आप करेंगे तो यहाँ पे जब भी नीचे टच करेंगे इस लेवल को तब भी एंट्री बनेगा और इस लेवल तक टारगेट बनेगा। तो एंट्री तो बन चुका है यहाँ पे, जो मैंने आपके साथ मार्किंग भी यहाँ पे करके रख चुका हूँ। एंट्री बनने के बाद देखिए नीचे भी आया, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर से नीचे आया। इसी तरीके से टाइम यहाँ पे बहुत टाइम यहाँ पे कंपनी लगा रहा है। कोई बात नहीं, कभी-कभी कुछ कंपनीज के ऊपर टाइम भी लग जाता है। मान के चलते हुए अगर इस कंपनी का टारगेट यहाँ तक गए और मु-, अगर मुझे एक साल लग जाए, लग गए तो फिर भी मुझे 33% के आसपास गेन मिलने का चांसेस है। तो 33% एक साल में एक बहुत बड़ा टारगेट एंट्री होता है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आप किस तरीके से सोचते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। बाकी इस कंपनी के ऊपर जो डेटा है जिसके कारण मैंने ट्रेड लेने का फैसला लिया वो मैं बता दूं। कंपनी के ऊपर देखिए क्वार्टरली जो रिजल्ट है, जब इसका, जब मैं एंट्री लिया था तब इसका रिजल्ट एक्चुअली आया था पॉजिटिव में। उसके बाद नेक्स्ट ईयर में कंपनी के रिजल्ट नेगेटिव आया, नेक्स्ट क्वार्टर में और भी नेगेटिव आया और फाइनली इस बार कंपनी का फिर से प्रॉफिट पॉजिटिव में देखने को मिला। इसका मतलब 249, 246 करोड़ से बढ़ता हुआ कंपनी आज कितना बना, 200 करोड़ के आसपास। इसका मतलब 246 से कंपनी 200 करोड़ तक जर्नी दिखाया। तो एक अच्छा खासा पॉजिटिव यहाँ पे नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ होता देखने को मिले। तो एक बेस्ट तरीके से परफॉर्मेंस आपको देखने को मिला है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर आप जरूर फोकस रखिएगा, इस कंपनी के ऊपर जरूर आप स्टडी करिएगा, तभी एक अच्छा खासा ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर, अ, जो कैपेक्स है, इस कंपनी के ऊपर जो कैपेक्स है मतलब खुद के बिजनेस के ऊपर कितना निवेश कंपनी खुद कर रहा है वो अगर देखेंगे तो इस बार कंपनी का हाईएस्ट कैपेक्स देखने को मिलेगा करीबन 800 करोड़ के आसपास, जो पिछले बार था 670 करोड़, उससे पहले था 530 करोड़, उससे पहले था चार सौ सोलह सॉरी साठ करोड़। तो कंपनी कहाँ से कहाँ तक खुद के कैपेक्स को बढ़ा रहा है, ये आप, आप जरूर देख सकते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड क्या कर रहे हैं वो भी देख लीजिए। म्यूचुअल फंड देखिए लास्ट अक्टूबर और नवंबर मंथ में अच्छा खासा बाइंग किए थे, मगर दिसंबर मंथ में बाइंग नहीं किया, उल्टा सेल ऑफ कर दिया। तो कोई बात नहीं, इस तरीके से बाई सेल तो चलते रहते हैं। अभी मुझे सिर्फ एक चीज़ चाहिए, जब तक इस 200 डेज ईएमए के ऊपर ना ट्रेड करना स्टार्ट करे तब तक अपटेन होने का चांसेस नहीं रहेगा। तो देखा जाएगा कितने दिनों में वो इस तरीके से सिचुएशन को सिचुएशन को रिकवरी करते हैं। अगर रिकवरी हुआ तो एक एंटी जो मेरा बना है वो अच्छी तरीके से 33% के आसपास टारगेट बन सकता है। तो ये टारगेट मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, मेरा खुद का एंटी लेवल है और सारी चीज़ों को सोच समझ कर मैंने एंटी लिया। और आप अगर सारी चीज़ों को सोच समझ कर एंटी लेना चाहते हैं तो एक बार रिसर्च करिए, आपके ओपिनियन के हिसाब से जरूर काम करिए। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है भारत डायनामिक्स लिमिटेड, जिसको हम लोग बीडीएन नाम से जानते हैं। तो कंपनी एक डिफेंस सेक्टर से बिलोंग करते हैं और कंपनी के जो परफॉर्मेंस है वो आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। कंपनी का आर ओ सी, आर ओ ई दोनों ही आपको एक एवरेज लेवल में देखने को मिलेगा और कंपनी का P ratio, industries P ratio same to same है, डेप्थ एकदम जीरो है। कंपनी का प्रमोटर के पास होल्डिंग 74% है। और मज़ेदार बात यही है कि कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो पिछले सालों की तुलना से इस बार सेल, सेल्स बहुत शानदार देखने को मिला। एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखे, उसके बाद नेट प्रॉफिट 84 करोड़ से 135 करोड़ तक बन चुके हैं। इसका मतलब नेट प्रॉफिट एक अलग लेवल में ग्रोथ होता हुआ देखने को मिला है। जब नेट प्रॉफिट इतना शानदार बढ़ा तो कुछ ना कुछ तो ग्रोथ होगा। चलो वो इन्वेस्टर क्या कर रहे हैं वो देख लेते हैं। अगर इसका प्रमोटर के बारे में बात करूँ तो कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास इसका होल्डिंग है, बाकी एफ के पास और डी एस के पास होल्डिंग्स भी देखने को मिलेगा। एफ के पास जो होल्डिंग है वो तीन परसेंट, डी एस के पास जो होल्डिंग है वो थर्टीन परसेंट के आसपास। तो एक अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिला है। बाकी इस कंपनी के अगर मैं म्यूचुअल फंड के बारे में बात करूँ, देखिए म्यूचुअल फंड ने क्या किया, नवंबर मंथ में अच्छा खासा बाइंग किया। जो इतने दिनों तक सेल ऑफ हो रहा था वो फाइनली नवंबर में अच्छा खासा बाइंग हुआ और दिसंबर में कुछ क्वांटिटी यहाँ पे सेल ऑफ के पोजीशन में देखने को मिला। मतलब बाइंग और सेलिंग के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक थोड़ा सा प्रेशराइज तो बनता हुआ देखने को मिले है। बाकी इसके चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो एक लंबा जर्नी कंपनी कर चुके हैं, लंबा मतलब बहुत लंबा जर्नी कंपनी कर चुके हैं। एक शानदार तरीके से वो यहाँ पे ग्रोथ दिखा चुके हैं। अभी देखिए एक रेंज में कंपनी कुछ टाइम बिता रहा है, इसका मतलब एक रेंज में अगर टाइम बिताए उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो फिर से एक बड़ा धमाका आप पे देखने को मिल सकते हैं। जब जब कभी लंबा जर्नी हुआ उसके बाद एक जगह पे अगर होल्ड करे तो सोचना उस लेवल को अगर ब्रेकआउट करेगा तो एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आप किस तरीके से सोचते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना और वीडियो में अगर जानकारी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड। देखिए कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड देखा जाए तो इस कंपनी के अगर मैं चार्ट के बारे में बात करूँ तो एक साल पहले कंपनी का प्राइस था सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के आसपास और आज कितना है दो सौ के आसपास। इसका मतलब कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड एक लगातार शानदार तरीके से ग्रोथेबल सिचुएशन दिखाया। अगर मैं कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड के बारे में बात करूँ तो एक बार मैं चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन कर लेता हूँ कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड के बारे में। तो यहाँ पे आप देखेंगे शानदार तरीके से एक मोमेंटम जर्नी देखने को मिला, जो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है इस कंपनी का, क्योंकि यहाँ पे एक पैटर्न्स कंपनी के ऊपर क्रिएट हुआ था। वो पैटर्न्स मैं आपके साथ शेयर करूँ, मैं डायरेक्टली आपको पैटर्न बना के दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे एक लंबा सा एक जर्नी का क्या बना था, एक कप बना, और इस कप के बाद यहाँ पे कप के बाद यहाँ पे क्या बना था, छोटा सा एक हैंडल भी बना। तो कप विद हैंडल बनने के बाद यहाँ पे फाइनली देखिए ब्रेकआउट हुआ, मगर ब्रेकआउट कंफर्मेशन यहाँ पे नहीं मिला था। फिर से यहाँ पे क्या बना, फिर से एक, एक हैंडल पैटर्न बना। तो दो बार जब भी हैंडल पैटर्न बना तो कंफर्मेशन यहाँ पे मिल चुके थे। तो कंफर्मेशन मिलने के बाद यहाँ पे यहाँ पे देखिए अगर आपको टारगेट कैलकुलेशन करना है तो आपको नीचे साइड से टॉप लेवल तक मार्किंग कर लीजिए, उसको ऊपर साइड बिठा दीजिए। तो देखिए ऑलमोस्ट कंपनी का क्या हो चुके हैं, टारगेट अचीव हो चुके हैं। तो कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं मिला, 35% के आसपास टारगेट मिला। तो एक बहुत शानदार तरीके से यहाँ पे टारगेट को अचीव किया और इसीलिए शायद मुझे लग रहा है कंपनी की एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट भी यहाँ पे देखने को मिला, वो है DIVIDEND का। तो कंपनी का DIVIDEND मिला करीबन साढ़े चार रुपीज़ करके, एक मार्च की इक्कीस तारीख में आपको DIVIDEND मिलेगा और फाइनल DIVIDEND आपको मिलने वाला है four point five three rupees के आसपास। तो जो लोग DIVIDEND पाना चाहते हैं कंपनी के ऊपर और भी डीपली रिसर्च करिए, उसके बाद काम करिए, क्योंकि कंपनी का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ सब कुछ बढ़ता हुआ देखने को मिले, जिसके कारण एक शानदार तरीके से ट्रेड बना था। तो वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।